Hello to all and welcome back to our YouTube channel. आप सभी डियर स्टूडेंट्स को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी एग्जामिनेशन की तैयारियों में व्यस्त होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आरपीएससी द्वारा आयोजित होने वाली फर्स्ट ग्रेड एग्जामिनेशन के पेपर फर्स्ट की रणनीति के बारे में आज मैं चर्चा करने आया हूं कि इस पेपर को किस प्रकार से हम प्रभावी ढंग से तैयार करें ताकि हम लोग मैक्सिमम मार्क्स हासिल कर पाएँ। क्योंकि RPSC first grade examination के सिलेक्शन में ये जो पेपर है ये एक बहुत ही अहम रोल रखता है। क्योंकि सब्जेक्ट की हम बात करें तो जो प्रिपरेशन करने वाले हैं उन सभी कैंडिडेट का सब्जेक्ट जो है वो अच्छा हो जाता है, उनकी सब्जेक्ट पर कमांड होती है, लेकिन वो फर्स्ट पेपर में कहीं ना कहीं चूक कर बैठते हैं। तो जो स्टूडेंट्स, सिलेक्शन को शत प्रतिशत सुनिश्चित करवाने के लिए आप लोग फर्स्ट पेपर को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। इस पेपर को आप डेली बेसिस पर तैयार करें अपने सब्जेक्ट के साथ ही और अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कराएं। तो जो फर्स्ट पेपर है जनरल अवेयरनेस और जनरल स्टडीज़ की, आज हम बात करने वाले हैं कि इसको हम प्रभावी ढंग से कहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है यहाँ पर history of Rajasthan, Indian history with special emphasis on Indian national movement, और इसके अंदर ये वेरियस की पॉइंट्स और टॉपिक्स दिए हुए हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये जो पहला टॉपिक है हमारा, इसे तैयार करने से पहले आप लोग सबसे पहले जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की राजस्थान से संबंधित किताबें हैं, जो सिक्स में चलती है, सेवन में चलती है, एट्थ में चलती है, हमारा राजस्थान करके, उनसे आप शुरुआत करें। फिर नाइन्थ टेंथ में भी आपको ये राजस्थान की किताबें मिल जाएगी, उसे भी आप पढ़ें। एक स्क्रीनशॉट मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो स्क्रीन पर आपको स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा है डियर स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं। एट्थ क्लास की हमारा राजस्थान वाली किताब है, नाइन्थ की किताब है और टेंथ की किताब है। आप इन्हें राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके साथ ही ट्वेल्थ में चलने वाली आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत, ये भी आप पढ़ें। तो इन बेसिक किताबों से अपनी शुरुआत करें और अपना बेस मजबूत करें। ये ऑथेंटिक किताबें हैं और जो क्वेश्चन आने वाला होता है वो डायरेक्ट इन्हीं किताबों से उठकर आ जाता है। तो सबसे पहले आप ये किताबें पढ़ें। इसके बाद सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोगों को जो पढ़ना है उसके लिए एक किताब मैं और सजेस्ट करना चाहूँगा यहाँ पर।
जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इतिहास, कला और संस्कृति के लिए भारत और राजस्थान की जो इतिहास है, कला है, संस्कृति के लिए हम नाथ पब्लिकेशन की पवन भंवरिया सर की जो ये किताब है, इसे भी रेफरेंस में ले सकते हैं। इसमें आपका पूरा जो फर्स्ट टॉपिक है, जिससे आपके लगभग पंद्रह नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, वो कवर हो जाएंगे और आप गहनता से इसे पढ़ें। इसके अलावा भी आप कोई भी पब्लिकेशन की किताब जो आपको अच्छी लगती है वो ले सकते हैं और अपना टॉपिक जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, लगभग पंद्रह क्वेश्चन इस पार्ट से पूछे जाएंगे और इन पंद्रह क्वेश्चंस को आपको बहुत अच्छे ढंग से प्रिपेयर करना है। लाइन बाय लाइन आपको हर एक टॉपिक अच्छे से तैयार करके जाना है ताकि आपके तीस मार्क्स, दो नंबर का एक प्रश्न होगा तो आपके तीस मार्क्स जो है वो यहाँ से कवर हो जाए। बिल्कुल आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। दूसरा हम बात करें मेंटल एबिलिटी टेस्ट की, जो दूसरा टॉपिक है हमारा, जिसमें analogy, series completion, coding, decoding, blood relations, logical Venn diagrams, alphabetical test, ये सारे टॉपिक इसके अंदर सम्मिलित किए गए हैं। तो इनको आप कहाँ से प्रिपेयर करेंगे, तो इनके लिए भी मैं आप लोगों को एक बुक सजेस्ट करता हूँ। ये रामनिवास मथुरिया सर की किताब है, जो कि बैंक रेलवे एग्जामिनेशन के लिए कैंडिडेट खरीदते हैं। इस बुक से आप अपनी मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग, सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति परीक्षण अच्छा कर सकते हैं। इस बुक से आप बिल्कुल प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी मेंटल एबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा भी मार्केट में बहुत सारी किताबें अवेलेबल डियर स्टूडेंट्स, आप अच्छे से किताबें देखें और जो आपको पसंद आए वहाँ से आप मेंटल एबिलिटी को भी तैयार कर लें। मेंटल एबिलिटी में ही हम देखते हैं कि हमारा यहाँ पर स्टेटिस्टिक्स सेकेंडरी लेवल का पोर्शन भी है, साथ ही मैथमेटिक्स सेकेंडरी लेवल का पोर्शन भी है, मेंसुरेशन का पोर्शन भी है। तो डियर स्टूडेंट्स, इन तीनों चीज़ों को करने के लिए स्टेटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स और मेंसुरेशन आप राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की चलने वाली या सीबीएसई बोर्ड की चलने वाली नाइन्थ व टेंथ की बुक देखेंगे। मैथमेटिक्स की जो नाइन्थ और टेंथ की किताबें हैं, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में हिंदी माध्यम में चलती है और सीबीएसई में इंग्लिश माध्यम में चलती है, आप अच्छे से नाइन्थ और टेंथ की किताबों से ये सारे टॉपिक आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। वहाँ से आप इन्हें कर लें और बहुत अच्छे से करें ताकि मैथमेटिक्स का जो क्वेश्चन आपका आने वाला है वो यहाँ से अच्छे से तैयार आपका हो जाए और छूटे ना।
तो स्टूडेंट्स, मैथमेटिक्स को आप नाइन्थ और टेंथ की किताबों से बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। आपको सारी चीज़ें नाइन्थ और टेंथ की किताबों में मिल जाएगी और मेरा ऐसा मानना है कि आप बहुत अच्छे से मैथमेटिक्स को तैयार करके जाएं नाइन्थ और टेंथ की किताबों से। लैंग्वेज एबिलिटी टेस्ट की हम बात करें हिंदी और इंग्लिश की, ये भी मेंटल एबिलिटी वाले पोर्शन में ही सम्मिलित है। तो सबसे पहले हिंदी में जो सामान्य हिंदी में संधि, संधि विच्छेद, उपसर्ग, प्रत्यय, ये जो व्याकरण का पोर्शन है, ये हम कहाँ से तैयार करें? तो इसके लिए भी स्टूडेंट्स माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चलने वाली एक रचना प्रबोध की किताब है, जिसे हम मैं आपको यहाँ पर शो कर रहा हूँ, वहाँ से आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। ये हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध की किताब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चलती है। आप ऑनलाइन वेबसाइट पे जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस बेसिक किताब से अपनी हिंदी को आप मजबूत बनाएं डियर स्टूडेंट्स। उसके बाद आप चाहें तो इस किताब से प्रैक्टिस कर सकते हैं, मानस हिंदी व्याकरण, सुभाष यादव सर और राजेंद्र लांबा सर की ये किताब है, जिसमें वर्ष 2020 तक की परीक्षाओं में आए हुए लगभग 4500 प्रश्नों का संकलन है। तो आप हिंदी व्याकरण को यहाँ से मजबूत बना सकते हैं। प्रैक्टिस के लिए ये किताब बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी। इसी प्रकार से जनरल इंग्लिश की मैं बात करूँ कि जनरल इंग्लिश हम कहाँ से तैयार कर सकते हैं, तो इसके लिए डियर स्टूडेंट्स आपको नाइन्थ व टेंथ की जो इंग्लिश की पास बुक्स आती है, चाहे वो संजीव पासबुक हो, संजीव इंग्लिश कोर्स हो, संजीव इंग्लिश कोर्स जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ से आप ये सारे टॉपिक जो हैं कवर कर सकते हैं। उसमें आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे। टेंसेस, सीक्वेंस ऑफ टेंसेस मिल जाएगा, एक्टिव पैसिव वॉइस मिल जाएगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपको मिल जाएगा। तो नाइन्थ टेंथ की जो किताबें हैं, एक्सीलेंट आती है, संजीव इंग्लिश कोर्स आता है, वहाँ से आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। बेसिक किताबों से आप इन्हें प्रिपेयर करें। साथ ही ल्यूसेंट की एक इंग्लिश की बुक आती है, वो भी मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ, वहाँ से भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं कुछ एंटोनिम्स वगैरह। तो ये ल्यूसेंट जनरल इंग्लिश की एक किताब है जहाँ जहाँ से आपकी जनरल इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाएगी। इस किताब को आप रेफरेंस में ले सकते हैं स्टूडेंट्स और अपनी जनरल इंग्लिश को मजबूत बना सकते हैं। तो मेंटल एबिलिटी जो हमारा दूसरा यहाँ पर टॉपिक है, उससे लगभग 20 प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, लगभग 20 क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे और 40 मार्क्स के ये हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स ये सबसे बड़ा पोर्शन है, मेरा ऐसा मानना है, और आप इस पोर्शन को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाएं।
नेक्स्ट हम देखते हैं करंट अफेयर की हम बात करते हैं तो करंट अफेयर के लिए आप क्रोनोलॉजी बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। जो अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी आती है उसे ही आप पढ़ें अच्छे से, या फिर मूमल भी आप पढ़ सकते हैं। मूमल भी अच्छी किताब है, मूमल का वार्षिकांक भी आता है, वो आप देख सकते हैं। जब भी आपका एग्जामिनेशन होने वाला हो उसके एक ईयर पहले का वार्षिकांक आपको मिल जाएगा, आप उसे अच्छे से पढ़ें और अपना करंट अफेयर तैयार करें। आपको मूमल करंट जीके राजस्थान का वार्षिकांक तेईस चौबीस का यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, तो ये पूरा वार्षिकांक बाज़ार में उपलब्ध हो जाता है और आपके एग्जामिनेशन से पहले जो भी वार्षिकांक आपको मिल जाए उसे आप अच्छे से पढ़ लें। क्रोनोलॉजी आपको मंथ बेसिस पर मिल जाती है, उसे आप पढ़ सकते हैं। मूमल भी दो महीनों की एक मूमल शायद अवेलेबल हो जाती है मार्केट में, वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो कोई भी एक करंट अफेयर की अच्छी सी बुक आप ले लें और उसे प्रिपेयर करते हुए जाएं। कम से कम वन ईयर का करंट अफेयर आप अच्छे से प्रिपेयर करें। करंट अफेयर के भी लगभग दस प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे और बीस नंबर के ये हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, करंट अफेयर भी आप अच्छे से करके जाएं। जनरल साइंस की मैं बात करूं तो फिर से मैं एक ही बात बोलूँगा, जनरल साइंस को आपको नाइन्थ व टेंथ की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चलने वाली किताबों से पूरा करना है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में अभी एन सी ई आर टी वाली किताबें ही चलती है जो हिंदी में चलती है। आप सी बी एस ई की नाइन्थ टेंथ की किताबें भी इंग्लिश मीडियम में रेफरेंस में ले सकते हैं। तो नाइन्थ और टेंथ की साइंस से आप अपनी जनरल साइंस को अच्छे से प्रिपेयर कर लें, काफ़ी है वो, वहाँ से एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा। नाइन्थ और टेंथ की जनरल साइंस जो साइंस की किताब है, वहीं से आपको जनरल साइंस कंप्लीट करनी है। इंडियन पॉलिटी की बात करूँ तो इंडियन पॉलिटी के लिए वैसे तो लक्ष्मीकांत सर की किताब आती है, बहुत बड़ी किताब है, उसे बहुत जल्दी पढ़ा नहीं जा सकता। तो इसके लिए और ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान के लिए फिर से मैं आपको एक बुक सजेस्ट करता हूँ जो मार्केट में अवेलेबल है। नाथ पब्लिकेशन की ही ये किताब है जिसको राकेश भास्कर सर ने, गोदारा सर ने और टेलर सर ने लिखा है और ये राजस्थान भूगोल को भी कवर करती है और भारतीय राज्य व्यवस्था जो फर्स्ट ग्रेड के लिए प्रथम प्रश्न पत्र में आने वाली है उसको कवर करेगी। नाथ पब्लिकेशन की आप इसको रेफरेंस में ले सकते हैं और यहाँ से इन टॉपिक को तैयार कर सकते हैं। जनरल साइंस, इंडियन पॉलिटी और ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान से भी लगभग पंद्रह प्रश्न आप लोगों को पूछे जाएंगे और ये भी तीस मार्क्स के हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, बिल्कुल लाइन बाय लाइन आप अपनी तैयारी सुचारू रूप से जारी रखें।
फिर पांचवी जो हमारी यूनिट आ जाती है या पांचवा हमारा टॉपिक आ जाता है educational management, educational scenario in Rajasthan, right to education act 2009। तो यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न जो स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और इसके लिए राट पब्लिकेशन की किताब आप ले सकते हैं। शैक्षिक प्रबंधन और प्रशासन की ये किताब है और जब कभी भी आपका एग्जामिनेशन हो या न्यू एडिशन निकालेंगे उसी को आप ख़रीदें और अच्छे से इसे पढ़ लें तो आपका शैक्षिक प्रबंधन और प्रशासन अच्छे से आपका तैयार हो जाएगा। इसके अलावा जो वेबसाइट है राजस्थान स्कूल एजुकेशन की, वहाँ पर भी आपको इसका मैटर मिल जाएगा। इस वाले पैराग्राफ से भी लगभग पंद्रह क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, तीस मार्क्स के वो हो जाएंगे। तो डिस्टेंस किसी भी एक एजुकेशन मैनेजमेंट वाली किताब को आप फॉलो कर लें और उसे पढ़ लें, और मैंने बताई है उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। मैं फिर से एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा किताबों के चक्कर में आप ना पढ़ें। जो भी किताब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही है, जिसकी लैंग्वेज बहुत अच्छी है और आपने पता किया है कि वो एक ऑथेंटिक किताब है और बाज़ार में ज़्यादा मात्रा में बिक रही है, तो आप उसे अच्छे से पढ़ लें और उससे अपना सब्जेक्ट जनरल स्टडीज़ और जनरल अवेयरनेस तैयार कर लें। तो डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार से हम फर्स्ट पेपर को बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। फिर से मैं यही कहूँगा कि जो नाइन्थ टेंथ की हमारी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें हैं, जहाँ से आपको जो कोई भी पैराग्राफ मिल रहा है आप उन्हीं से वो तैयार करें सबसे पहले और फिर रेफरेंस बुक पर जाएं। इसके अलावा अगर मैं एक, एक गाइड की बात करूं कि हम गाइड कौन सी ख़रीदें सर, तो मैंने लक्ष्य की गाइड पढ़ी थी। आप लोग भी लक्ष्य पब्लिकेशन की जो जीके के लिए गाइड आती है उसे आप ख़रीद सकते हैं। उसमें भी आपको सारे टॉपिक अवेलेबल हो जाएंगे और उससे भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये लक्ष्य पब्लिकेशन की गाइड है जो फर्स्ट ग्रेड जीके के पेपर को कवर करती है। अच्छी गाइड है, आप इससे रेफरेंस में ले सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट पेपर का सिलेक्शन में बहुत ही अत्यधिक रोल है। आप इस पेपर को कम आंक कर ना चलें, सब्जेक्ट के ऊपर ही निर्भर ना रहें। अपनी सफलता को सुनिश्चित करने के लिए आपको फर्स्ट पेपर को बहुत ढंग से तैयार करना होगा और मैक्सिमम मार्क्स आपको इस पेपर में हासिल करने होंगे, तभी आप सफलता का स्वाद चख पाएंगे।
तो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी को मेरा फिर से प्यार भरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और इससे आप समझ पाएंगे कि आपको फर्स्ट पेपर किस प्रकार से तैयार करना है। बहुत बहुत धन्यवाद।